नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं apprentice kya hai, apprentice कौन कर सकता है, apprentice में कौन कौन सी जॉब होती है, apprentice में कितनी सैलरी मिलती है, apprentice की पूरी जानकारी इस वीडियो में देखें। दोस्तों, यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। Apprentice क्या होता है? अगर हम सीधे शब्दों में कहें तो अप्रेंटिसशिप एक प्रकार का ट्रेनिंग पीरियड होता है जिसमें विद्यार्थियों को इंडस्ट्रियल वर्क के लिए ट्रेंड किया जाता है। इस टाइम पीरियड के दौरान विद्यार्थियों को एक सामान्य वर्कर की तरह कार्य करना होता है जिसमें उसे किसी इंडस्ट्री में काम करने का अनुभव मिलता है। अप्रेंटिसशिप के दौरान स्टूडेंट को थ्योरेटिकल नॉलेज का न बताते हुए प्रैक्टिकल नॉलेज पर फोकस किया जाता है जिससे उसके कार्य कौशल में निखार लाया जा सके। मतलब कि वहाँ पर क्या है, आपको थ्योरी कम पढ़ाया जाता है और ज़्यादा से ज़्यादा आपको जो है प्रैक्टिकल नॉलेज जो है दिया जाता है apprentice में। अब हम बात करते हैं apprentice कितने समय का होता है। देखिए, अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग जो है तीन महीने से लेकर चार महीने तक की होती है, लेकिन अधिकतर अप्रेंटिसशिप जो है ट्रेनिंग छः महीने से लेकर एक साल तक की की जाती है। तो हम apprentice को कैसे जो है करें और कैसे इसमें ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करें ताकि आप सीख पाएंगे, इसके बारे में अब हम बात करते हैं। अप्रेंटिसशिप करने के लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, इस पर बात करते हैं। अप्रेंटिसशिप हर वह व्यक्ति कर सकता है जिसने बारहवीं विज्ञान विषय के साथ पास की हो। इसके अलावा आईटीआई किया हो तो बेस्ट है। अगर हम रेलवे की बात करें तो रेलवे में आयोजित अधिकतर अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम ट्रेड अप्रेंटिसशिप होते हैं, जिसमें भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और गणित विषय के साथ बारहवीं तथा आईटीआई संबंधित ट्रेड में मांगा जाता है, यानी कि आपको आईटीआई करना होगा। अब हम बात कर लेते हैं अप्रेंटिसशिप के लिए एज कितना चाहिए। अप्रेंटिसशिप के लिए उम्र सीमा की बात करें तो न्यूनतम सोलह वर्ष होना चाहिए, अधिकतम कोई उम्र सीमा इसकी नहीं है। सोलह वर्ष के बाद आप कभी भी अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं। कहीं-कहीं न्यूनतम उम्र चौदह वर्ष भी होती है। अप्रेंटिसशिप में चयन कैसे होता है? देखिए, अप्रेंटिसशिप में चयन प्रक्रिया को लेकर बहुत सारे छात्रों को मन में बहुत सारे सवाल होते हैं। उन्हें नहीं पता होता है कि अप्रेंटिसशिप के लिए कोई मतलब जो है मुश्किल नहीं है।
आपको बताना चाहता हूं कि अप्रेंटिसशिप के लिए कोई भी एग्ज़ाम नहीं होता है। आप जिस भी क्वालिफिकेशन के आधार पर कर रहे हैं उसी के द्वारा आपका जो है सिलेक्शन होता है। यदि आप आईटीआई कर रहे हैं तो उसके द्वारा सिलेक्शन होगा, यदि आप डिप्लोमा कर रहे हैं तो उसके द्वारा आपका सिलेक्शन होगा, यदि आप बीटेक कर रहे हैं तो उसके द्वारा आपका जो है सिलेक्शन होगा। अप्रेंटिसशिप के प्रकार देखिए, सरकारी और गैर सरकारी दोनों में होता है। ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप इस प्रकार के जो है केवल तकनीकी क्षेत्र से ग्रेजुएट मतलब होने चाहिए। ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग प्रोग्राम जो है इंजीनियरिंग यानी कि बीई और बीटेक कर चुके हैं तो होता है। ट्रेड अप्रेंटिसशिप, यह अप्रेंटिसशिप में सबसे पॉपुलर ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है। इस प्रकार की अप्रेंटिसशिप में आईटीआई के स्टूडेंट भाग लेते हैं, यानी ट्रेड अप्रेंटिसशिप करने के लिए आईटीआई आपको करना होगा। तकनीकी अप्रेंटिसशिप, इस प्रकार के अप्रेंटिस में जो है पॉलिटेक्निक और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में डिप्लोमा करने वाले स्टूडेंट द्वारा किया जाता है। टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप करने के बाद विद्यार्थियों के लिए प्राइवेट इंडस्ट्री में बहुत सारे जॉब जो है मिलते हैं, यानी कि जॉब के आपके पास भंडार हो जाते हैं। अप्रेंटिसशिप ऑफर करने वाले मुख्य कंपनियों के नाम देखिए क्या क्या है, मतलब किस किस कंपनी से आप जाके कर सकते हैं। हमेशा अप्रेंटिस करने के लिए जो है वैकेंसी निकलते रहती है। सी I L यानी coal India limited, O N C G, B R D O, I S R O, Indian railway, I O C L यानी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड, इस सब में जो है आपको हमेशा जो है वैकेंसी निकलते रहती है अप्रेंटिस करने के लिए। अब बात करते हैं अप्रेंटिस सरकारी होता है या प्राइवेट। अप्रेंटिसशिप भी कई प्रकार के होते हैं। कुछ अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग प्रोग्राम सरकारी होते हैं तो कुछ प्राइवेट भी होते हैं, ठीक है। यानी अगर मिलाकर कहें तो यदि आप अप्रेंटिसशिप कर लेते हैं तो आपको जॉब मिलने में काफ़ी हद तक आसान हो जाता है। तो दोस्तों, यदि आपको जानकारी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।